नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में बात करेंगे कल के पूरे स्केड्यूल की। 28 तारीख को फाइनल डे को भारत के लिए कौन-कौन से इवेंट होने वाले हैं एशियन पैरा गेम्स में। चलिए चलते हैं मेरी स्क्रीन पर, बताता हूं मैं आपको पूरा स्केड्यूल।
सो, चलिए दोस्तों शुरू करते हैं 28 अक्टूबर फाइनल डे का पूरा स्केड्यूल। दोस्तों कल के दिन में archery, athletics, chess, blind football, power lifting, rowing, table tennis और व्हीलचेयर फेंसिंग होने वाला है ओवरऑल। लेकिन जिसमें इंडिया पार्टिसिपेट करी है मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले Archery में भारत के लिए कोई इवेंट नहीं है आज के दिन, सारे इवेंट खत्म हो गए। 28 तारीख को कोई भी इवेंट नहीं है Archery में। और अगर Athletics की बात करें तो इनमें से कुछ इवेंट्स भारत के लिए नहीं है। बाकी मैं आपको टाइमिंग्स बता देता हूं। इवेंट जो है सुबह साढ़े छः बजे शुरू हो जाएगा, men's javelin throw F fifty five final. इसके बाद मेंस शॉट पुट, ये भी फाइनल है। और टाइमिंग आप देख सकते हो, हर तीन चार मिनट, दस पंद्रह बीस मिनट, आधे घंटे बाद ये इवेंट खेले जाएंगे फॉलो बाई में। तो जैसे कि men shot put F thirty two, men's long jump T sixty three, women's shot put F forty six, men's four hundred metre T fifty four, women's discus throw F forty one and oblique forty one, forty and forty one, men's four hundred T twelve, women's four hundred T twelve and men's four hundred T forty seven, women's four hundred, men's five hundred T twenty, women's five hundred, fifteen hundred T twenty final and four into hundred universal relay final and men's four hundred metre T eleven final and women's four hundred metre T eleven. इनमें से कुछ मैचेस में इंडिया नहीं है तो उनको आप साइड कर सकते हैं, अदरवाइज uh, कम से कम पाँच छः मैचेस इवेंट जो है वो इंडिया के लिए होने वाले हैं Athletics में। तो चेस की तरफ बढ़ते हैं। चेस में भारत के लिए कुछ इवेंट्स नहीं है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो ये सारे नॉन इंडियन इवेंट्स हैं, बट सारे ब्लाइंड फुटबॉल की तरफ बढ़ते हैं। तो ब्लाइंड फुटबॉल में मेडल और ब्रॉन्ज मेडल मैच, जिसमें भारत के लिए कोई इवेंट नहीं है, भारत पहले ही ग्रुप मैचेस से बाहर हो गया। पावर लिफ्टिंग की बात करें तो यहाँ पर 86 और 107 किलोग्राम कैटेगरी में भारत के लिए कोई एंट्री नहीं है, पावर लिफ्टिंग में भी इंडिया नहीं है। रोइंग की बात करें तो रोइंग में कुछ मैचेस हैं भारत के लिए और रोइंग का इवेंट साढ़े आठ बजे शुरू हो जाएगा, जो कि आखिरी मैच जो खेला जाएगा लगभग नौ सवा नौ बजे के आसपास तक खेला जाएगा। यानी कि ये सारे इवेंट होंगे जिसमें आप देख सकते हैं पी आर वन मेंस कल से लेकर P R three mixed cover four final A तक। टेबल टेनिस की बात करें तो टेबल टेनिस में भी इंडिया के लिए कोई इवेंट नहीं है, सारे खिलाड़ी हमारे बाहर हो गए हैं। और व्हीलचेयर फेंसिंग में तो वैसे ही इंडिया नहीं पार्टिसिपेट कर रहा। काफ़ी कम इवेंट है, लेकिन फिर भी चलिए उम्मीद करेंगे तीन चार मेडल कम से कम कल भारत के लिए आ जाएं तो काफ़ी अच्छी बात रहेगी, कम से कम थोड़ा इंप्रूवमेंट हो जाएगा मेडल टैली में। देखते हैं कल क्या होता है।
सो गाइज ये था कल का पूरा स्केड्यूल। उम्मीद करते हैं आखिरी दिन में भारत ज्यादा से ज्यादा मेडल जीते, जितने भी इवेंट होने वाले हैं सब में मेडल जीते और अच्छे पोजीशन पर खत्म करें। देखते हैं कल क्या होने वाला है। जानने के लिए लाइव स्ट्रीमिंग में हमारे साथ जरूर जुड़िएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नई अपडेट के साथ। जय हिंद, जय भारत।